Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, Hockey से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके एग्जाम्स में हर बार पूछे जाते हैं। तो दोस्तों, ये आपका Hockey से रिलेटेड चौथा वीडियो है। एंड uh, दोस्तों, मैं जो एथलेटिक्स से जितने भी क्वेश्चंस हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट से इंपॉर्टेंट जो आपके एग्जाम में हर बार पूछे जाते हैं, तो पाँच से छः वीडियो में उसको मैं कंप्लीट कर दी हूँ। एंड दोस्तों, यदि आप physical education के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स का प्रिपरेशन कर रहे हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग, तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। एंड हंड्रेड से ज़्यादा वीडियोज मैं प्रीवियस ईयर MCQs क्वेश्चन पर बनाई हुई हूँ एंड चैप्टर वाइज MCQs भी हल कराया गया है। तो बने रहिए मेरे चैनल पर डेली बेसिस पे। तो चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। दोस्तों, क्वेश्चन नंबर वन है कि मेजर ध्यानचंद किस ओलंपिक में भारतीय टीम के कप्तान थे? तो ए 1936 बर्लिन ओलंपिक के भारतीय टीम के कप्तान थे। एंड दोस्तों, जैसा कि आपसे पूछा जा सकता है कि 2028 एम्स्टर्डम हॉलैंड में जब पहली बार भारतीय Hockey टीम ने अपना गेम खेला था और स्वर्ण पदक प्राप्त किया था, उस समय कप्तान कौन थे? तो जयपाल सिंह थे। और उस 1928 के एम्स्टर्डम हॉलैंड ओलंपिक में मेजर ध्यानचंद जी ने छिहत्तर में से कुल 32 गोल अकेले किया था। एंड 2020 टोक्यो ओलंपिक के आपके कप्तान थे मनप्रीत सिंह, इसको भी ध्यान रखिएगा। जैसा कि दोस्तों, अभी ओलंपिक में भारतीय Hockey टीम ने कुल 12 पदक जीते हैं, जिसमें से 8 स्वर्ण, 1 रजत और 3 कांस्य पदक जीते हैं। जैसे कि 2020 टोक्यो ओलंपिक में भारत ने कौन सा पदक जीता था? तो कांस्य पदक। कप्तान कौन था? तो मनप्रीत सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि महिला Hockey का प्रथम विश्व कप टूर्नामेंट की शुरुआत कब हुई थी? तो 1974 में हुआ था। एंड पुरुष Hockey का 1971 में। नेक्स्ट है दोस्तों, प्रथम महिला Hockey विश्व कप और किस देश में आयोजित हुआ? तो प्रथम महिला Hockey विश्व कप जो है उन्नीस सौ चौहत्तर में लियो फ्रांस में आयोजित हुआ। एंड दोस्तों, प्रथम विश्व कप पुरुष की बात करें Hockey की तो उन्नीस सौ इकहत्तर बार्सिलोना स्पेन में आयोजित हुआ था। एंड पाकिस्तान विजेता था। और 2023 में कहाँ होगा दोस्तों? यह 13 जनवरी से 29 जनवरी 2023 में भुवनेश्वर कलिंगा स्टेडियम में होगा, इसको भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, प्रथम महिला विश्व कप में भारतीय महिला टीम का कौन सा स्थान था? तो इसमें भारतीय महिला टीम का भारत की तरफ से स्थान था आपका चौथा स्थान था। नेक्स्ट है, सन उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी में टोक्यो में प्रथम एशियाई महिला Hockey की प्रतियोगिता किसने जीती थी? तो भारत ने जीती थी। किसने जीता था? भारत ने। नेक्स्ट है, यदि स्ट्रोटफ नीले रंग का है तो बाल किस रंग की होनी चाहिए? तो दोस्तों स्ट्रोटफ नीले रंग का है तो बाल पीले रंग का होगा। और दोस्तों स्ट्रोटफ क्या है? नीले रंग का है तो बाल पीले रंग का होगा। और स्ट्रोटफ हरे रंग का होगा तो बाल सफेद रंग का होगा। ये आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, यदि स्ट्रोटफ हरे रंग का हो तो बाल किस रंग का होगा? तो यदि हरे रंग का है तो बाल सफेद रंग का होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Hockey की लंबाई के लिए लंबाई निर्धारित नहीं है मगर सामान्यतः कितनी होती है? तो यह इंच में यहाँ पे दिया है दोस्तों। वैसे तो इसकी लंबाई आपकी होती है सौ गज लंबा और साठ गज चौड़ा, यानी कि इक्यानवे दशमलव चार जीरो मीटर लंबा और पचपन मीटर चौड़ा। तो यहाँ पे इंच पे दिया है तो इंच में आपका हो जाएगा सैतीस से उनतालीस, कितना हो जाएगा? छत्तीस दशमलव पांच से अड़तीस दशमलव पांच इंच। नेक्स्ट है दोस्तों, भारतीय Hockey टीम ने किन किन एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीते हैं? तो किन किन एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीते हैं भारतीय Hockey टीम ने? तो उन्नीस सौ छाछठ, उन्नीस सौ अंठानवे और दो हजार दो में भारतीय Hockey टीम ने स्वर्ण पदक जीता है। तो इसको आप विशेष रूप से ध्यान में रखिएगा, उन्नीस सौ छाछठ, उन्नीस सौ अंठानवे, दो हजार दो। नेक्स्ट है दो हजार दस राष्ट्रमंडल खेलों में भारतीय Hockey टीम ने कौन सा पदक जीता था? तो सिल्वर मेडल जीता था भारतीय Hockey टीम ने और दो हज़ार दस राष्ट्रमंडल खेल भारत में आयोजित हुआ था, ये भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है दोस्तों उन्नीस सौ अट्ठाईस ओलंपिक खेलों में Hockey टीम के कप्तान कौन थे? दोस्तों जब पहली बार भारतीय Hockey टीम ने कब ओलंपिक में खेला तो उन्नीस सौ अट्ठाईस एम्स्टर्डम हॉलैंड में, और उसके कप्तान कौन थे? जयपाल सिंह थे, और भारत ने स्वर्ण पदक जीता था। अब तक में कुल आठ स्वर्ण पदक भारत ने जीता है, यानी कि कुल बारह पदक, आठ स्वर्ण, एक रजत, तीन कांस्य। नेक्स्ट है दोस्तों, Hockey का सबसे पुराना क्लब कौन सा है तथा इसकी स्थापना कब हुई? तो Hockey का सबसे पुराना क्लब है टेरिंगटन Hockey क्लब, 1871 में इसकी स्थापना हुई है। नेक्स्ट है, आधुनिक Hockey खेलों का जन्मदाता देश किस देश को कहा जाता है दोस्तों? तो इंग्लैंड को।
नेक्स्ट है दोस्तों कि भारत की प्रथम प्रतियोगिता का क्या नाम था? तो भारत की प्रथम प्रतियोगिता का नाम था बेटन कप, जो 1875 ईस्वी को खेला गया। जैसा कि दोस्तों कई बार पूछा जाता है कि बेटन कप किस खेल से रिलेटेड है, तो Hockey से, ऐसा भी क्वेश्चन पूछता है। नेक्स्ट है दोस्तों, इंडियन Hockey फेडरेशन का मुख्यालय कहाँ है? तो इंडियन Hockey आईएचएफ का मुख्यालय दिल्ली में है। जैसा कि इंडियन Hockey फेडरेशन की स्थापना पच्चीस, उन्नीस सौ पच्चीस नई दिल्ली में हुआ था। इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली नेशनल स्टेडियम है और प्रथम अध्यक्ष कर्नल ब्रूस टर्नवाल थे, वर्तमान अध्यक्ष आर के सेठी हैं। नेक्स्ट है दोस्तों, भारतीय Hockey संघ के प्रथम अध्यक्ष का क्या नाम था? तो कर्नल ब्रूस टर्नवाल। नेक्स्ट है एफ I H यानी फेडरेशन इंटरनेशनल डी Hockey के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो पॉल लियांटसी फ्रांस थे और वर्तमान अध्यक्ष कौन है? नरेंद्र ध्रुव बत्रा। नेक्स्ट है दोस्तों कि लंदन ओलंपिक 2012 में मेजर ध्यानचंद, रूप सिंह, लेजली क्लाडियस के नाम पर मेट्रो स्टेशन बनाए गए। उपरोक्त खिलाड़ी किस खेल से संबंधित हैं? तो Hockey से। नेक्स्ट है दोस्तों, 2014 Hockey वर्ल्ड कप कहां पर आयोजित हुआ था? तो 2014 Hockey world cup Netherland Hague में आयोजित हुआ था। एंड दो, दोस्तों 2018 का उड़ीसा में हुआ था। एंड 2023 का कहाँ पे होगा? तो 13 जनवरी से 29 जनवरी तक 2023 भुवनेश्वर कलिंगा स्टेडियम में होगा। नेक्स्ट है दोस्तों कि सुपर फायर प्ले ट्रॉफी जो दो साल में एक बार दी जाती है, तो 2012 में किसको दिया गया था? तो सिंगापुर Hockey एसोसिएशन को दिया गया था। नेक्स्ट है पब्लो नेग्रे ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो Hockey से संबंधित है। नेक्स्ट है दोस्तों, ओलंपिक में Hockey की कितनी टीमें प्रतिभाग करती है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है दोस्तों। तो ओलंपिक में Hockey की 12 टीमें प्रतिभाग करती हैं। नेक्स्ट है दोस्तों, लंदन ओलंपिक 2012 में भारतीय Hockey टीम किस स्थान पर रही थी? तो 12वें स्थान पर रही थी। नेक्स्ट है कि लंदन ओलंपिक 2012 में किस देश ने पुरुष Hockey में गोल्ड मेडल जीता था? तो किसने जीता था? जर्मनी ने। नेक्स्ट है लंदन ओलंपिक 2012 में किस देश ने महिला Hockey में गोल्ड मेडल जीता था?
तो महिला Hockey में नीदरलैंड ने जीता था। नेक्स्ट है लंदन ओलंपिक 2012 में भारतीय Hockey टीम के कप्तान कौन थे? तो भरत छेत्री थे। तो आपको भारतीय Hockey टीम के कप्तान को चार आपको विशेष रूप से ध्यान में रखना है। एक उन्नीस सौ अट्ठाईस एम्स्टर्डम हॉलैंड में भारतीय Hockey टीम के कप्तान थे जयपाल सिंह। एंड एक आपका 1936 में बर्लिन जर्मनी ओलंपिक में ध्यानचंद थे। एंड लंदन ओलंपिक 2012 में भारत छेत्री थे और 2020 टोक्यो ओलंपिक में मनप्रीत सिंह थे। नेक्स्ट है दोस्तों, Hockey वर्ल्ड कप सबसे अधिक किस देश ने जीता है? तो पाकिस्तान ने जीता है। नेक्स्ट है, भारत ने Hockey वर्ल्ड कप मात्र एक बार जीता, वह किस सन में जीता था दोस्तों? तो भारत ने Hockey वर्ल्ड कप 1975 में सिर्फ एक बार जीता है। 1975 में कुआलालंपुर मलेशिया में आयोजित हुआ था, इसमें भारत ने मात्र एक बार जीता है और पाकिस्तान को ए दो एक से हराकर। ठीक है, नेक्स्ट है दोस्तों, महिलाओं का सातवां जूनियर विश्व कप Hockey टूर्नामेंट जो जर्मनी के मोसेग्लाबाख में 27 जुलाई से 4 अगस्त 2013 को संपन्न हुआ, इसका विजेता कौन सा देश था? तो इसका विजेता था अर्जेंटीना। नेक्स्ट है, महिलाओं के सातवें जूनियर Hockey विश्व कप 2013 में भारतीय Hockey टीम ने कौन सा पदक जीतकर इतिहास रचा था? तो कांस्य पदक जीतकर। नेक्स्ट है, महिलाओं के सातवें जूनियर Hockey विश्व कप 2013 में भारतीय टीम के कप्तान कौन थे? तो सुशीला चानू थी। नेक्स्ट है, महिलाओं के सातवें जूनियर Hockey विश्व कप 2013 में टूर्नामेंट की सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी कौन थी? तो रानी रामपाल थी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। जो भी डाउट होगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी किया कीजिए दोस्तों, और बने रहिए बेहतरीन तैयारी के लिए मेरे चैनल पे डेली बेसिस पे। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।